Hello and welcome to the new video. तो आपका स्वागत करता हूं एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि 10th board का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, तो मैं सारे OBJECTIVE आपको क्लियर कराने वाला हूं। तो सबसे पहले हम आपदा और प्रबंधन से देख लेते हैं। भूकंप किस प्रकार का आपदा है? भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। कैसी आपदा है? भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। महाराष्ट्र में भूकंप आने का मुख्य कारण क्या था? दोस्तों, इसका आंसर होगा अधिक रेल परिचालन। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, भूकंप का मापन किसके द्वारा किया जाता है? सिस्मोग्राफ, फोकस, रिक्टर स्केल या सुनामी? दोस्तों, इसका आंसर होगा ए, सिस्मोग्राफ। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? बाढ़, हिंसा, सुखाड़ या भूकंप? दोस्तों, इसमें हिंसा एक प्राकृतिक आपदा नहीं है, यानी वह मानवजनित आपदा है। इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? सुनामी, बाढ़, आतंकवाद, भूकंप। ये होगा आतंकवाद। तो आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, आतंकवाद। भोपाल गैस त्रासदी किस प्रकार की आपदा थी? दोस्तों, जिसमें मानव की गलतियों के द्वारा कुछ हानि हो वह होता है मानवजनित आपदा। और भोपाल गैस त्रासदी में मानव के द्वारा ही गलती हुआ था, तो यह कौन सा आपदा होगा? मानव जनित। बिहार में भूकंप कब आया था? 1934, 1904, 2008 या उन्नीस सौ संतानवे? दोस्तों, बिहार में भूकंप 1934 में भी और 2008 में भी आया था। ठीक, इसमें दिया हुआ 1934। सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? समुद्र में भूकंप का आना, स्थलीय क्षेत्र पर भूकंप का आना, द्वीप पर भूकंप का आ जाना, इनमें से कोई नहीं। स्थलीय क्षेत्र पर भूकंप का आना तो भूकंप कहलाता है। समुद्र में जब भूकंप आता है तो उसे सुनामी कहते हैं। भारत के कितने भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया है? आपका सही आंसर होगा 5 भूकंपीय क्षेत्रों में। अगला है, सुनामी किस स्थान पर आता है? सुनामी समुद्र में आता है। 26 दिसंबर 2004 को विश्व के किस हिस्से में भयंकर सुनामी आया था? पश्चिम एशिया, प्रशांत महासागर। दोस्तों, इसका सही आंसर होगा बंगाल की खाड़ी। निम्नलिखित में से सुनामी का मुख्य कारण क्या है? समुद्री भूकंप, ज्वार भाटा, समुद्री जल का बढ़ना, जहाजों का आवागमन। समुद्री भूकंप। समुद्री भूकंप के कारण क्या होता है? सुनामी आता है। महासागर के तली पर होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है? भूकंप, चक्रवात, सुनामी, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा सुनामी। सबसे खतरनाक तरंग कौन सा है? सबसे खतरनाक तरंग एल तरंग को कहा जाता है। भूकंप से पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाला सबसे पहली तरंग को किस नाम से जाना जाता है? भूकंप मतलब पृथ्वी के सतह पर आने वाला तरंग एल तरंग ही है। भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा जाता है? देखिए, भूकंप जहां से उत्पन्न होता है उसे भूकंप केंद्र कहते हैं और उसी के ठीक सामने पृथ्वी के ऊर्ध्वाधर सतह को अधिकेंद्र कहा जाता है। भूपटल के नीचे वह स्थान जहां पर भूकंप का जन्म होता है क्या कहलाता है? अभी मैंने बताया वह भूकंप केंद्र कहलाता है। इनमें से कौन सा भूकंपीय तरंग नहीं है? पी एल एस यानी पी एस एल तो भूकंप तरंग है लेकिन ओ नहीं है। आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ओ।
सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? केबल का टूट जाना, टावरों की ऊंचाई में कमी होना, संचार टावरों की दूरी अधिक होना या इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा केबल का टूट जाना।
<coughs> सुनामी मीटर द्वारा समुद्र तल में क्या नापते हैं? सुनामी मीटर द्वारा सुनामी नापा जाता है। तो हम अगला, पृथ्वी की सतह पर पहुंचने वाला सबसे पहला तरंग कौन सा है? पृथ्वी की सतह पर सबसे पहले पी तरंग पहुंच पाती है। भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी पर स्थित केंद्र को क्या कहा जाता है? अधिकेंद्र। भूपटल के नीचे वह स्थान जहां भूकंप जन्म लेता है। भूपटल के नीचे का बात करें तो भूकंप केंद्र और पृथ्वी के ऊपर का बात करें तो अधिकेंद्र कहलाता है। इनमें से कौन सा भूकंपीय तरंग नहीं है? पी एल एस ओ, ओ एक भूकंपीय तरंग नहीं है। भारत को कितने भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया है? भारत को पांच भूकंपीय क्षेत्रों में बांटा गया है। सुनामी किस स्थान पर आता है? सुनामी समुद्र में आता है। दिसंबर 2004 को विश्व को के किस हिस्से में सुनामी आया था? बंगाल की खाड़ी में। सबसे खतरनाक तरंग कौन सा है? सबसे खतरनाक तरंग एल तरंग है। बस्ती मकान में आग लगने की स्थिति में क्या करना चाहिए? दरवाजे खिड़कियां लगाना, आग बुझने का इंतजार करना, अग्निशामक को बुलाना। तो आपका सही आंसर होगा अग्निशामक को बुलाना चाहिए। बाढ़ के समय निम्नलिखित में किस स्थान पर जाना चाहिए? गांव के बाहर, ऊंची भूमि वाले स्थान पर, जहां है उसी स्थान पर, खेतों में। तो हमें ऊंची भूमि वाले स्थान पर जाना चाहिए। मलबे के नीचे दबे हुए लोगों को पता लगाने के लिए किस यंत्र की मदद ली जाती है? दोस्तों आपका सही आंसर होगा इसमें इंफ्रारेड कैमरा। ये ड्रोन की तरह काम करता है और इसे मलबे के नीचे दबे हुए लोगों का पता लगाने में उपयोग किया जाता है। आग से जलने की स्थिति में जले हुए स्थान के लिए प्राथमिक उपचार ठंडा पानी, गर्म पानी, अस्पताल पहुंचना। प्राथमिक उपचार तो घर पे ही होगा, ठंडा पानी डालना चाहिए। संचार का सबसे लोकप्रिय साधन सार्वजनिक टेलीफोन, मोबाइल, वॉकी टॉकी या रेडियो। देखिए दोस्तों, मोबाइल ही होना चाहिए क्योंकि सार्वजनिक फ़ोन लोकप्रिय साधन नहीं हो सकता क्योंकि उस पर सभी का अधिकार होता है, उसके लिए लाइन में लगना पड़ेगा। लेकिन हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन होता है वह सर्वाधिक लोकप्रिय साधन है। <clears throat> वैकल्पान वैकल्पिक संचार संसाधन इनमें से कौन नहीं है? रेडियो समाचार, होम हेम रेडियो, उपग्रह संचार या अंतरिक्ष। अंतरिक्ष दोस्तों, अंतरिक्ष। इनमें से कौन एक प्राकृतिक आपदा नहीं है? बाढ़, सुखाड़,
भूकंप, आतंकवाद। तो प्राकृतिक आपदा नहीं है, मतलब मानव जनित आपदा आतंकवाद। सुदूर संवेदी उपग्रह का उपयोग किस लिए होता है? दूरसंचार के लिए, संसाधनों की खोज के लिए, मौसम विज्ञान के लिए या सभी के लिए? तो इनमें से सभी के लिए होगा, क्योंकि सभी के लिए सुदूर संवेदी उपग्रह का उपयोग किया जाता है। भारत में कितने प्रतिशत भूमि भूकंप प्रभावित है? सोलह परसेंट, छप्पन परसेंट, अस्सी परसेंट या चौबीस परसेंट? तो सही आंसर होगा छप्पन परसेंट। वर्तमान में सबसे अधिक उपयोग देने वाला साधन कौन सा है? टेलीफोन, पेजर, मोबाइल या वॉकी टॉकी? तो आपका सही आंसर होगा मोबाइल। रिंग बांध किसके लिए उपयोगी है? सूखा, चक्रवात, बाढ़ या सुनामी? चक्रवात के लिए। भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? अंडाकार, त्रिभुजाकार, चकोर या आयताकार? दोस्तों सबसे स्टेबल रह सकता है आयताकार पे ही, इसलिए भूकंप प्रभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति आयताकार ही होती है। सुनामी प्रभावित क्षेत्र में मकानों का निर्माण कहाँ करना चाहिए? समुद्र तट के निकट, समुद्र तट के ऊंचाई पर, समुद्र तट से दूर या इनमें से कोई नहीं। सुनामी समुद्र में आता है, इसलिए हमें समुद्र तट से दूर ही रहना चाहिए। दोस्तों मैंने जितने OBJECTIVE कराए हैं इनमें से एक भी आपदा प्रबंधन से बाहर नहीं रहेगा और कम से कम इनमें से दस OBJECTIVE आपके Board EXAM में जरूर ही देखने को मिलेंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर जरूर करें। Thank you so much, bye bye.